आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो Pakistan की सरकार चली गई, शहबाज शरीफ गए और अनवर उल हक काकर ये आ गए हैं। कहाँ के हैं ये, इनके बारे में बात करेंगे, क्या हो रहा है अभी Pakistan में। भाई सरकार ही बदल गई, शहबाज शरीफ खेल खत्म। चलो फ्रीडम सेल शुरू हो गई है। कल रात 12 बजे तक ही आपको लास्ट रेटेड डिस्काउंट मिलेगा, तो फ्रीडम कूपन कोड यूज करिए। सारे Courses पे 30% ऑफ है। जिनको डार्क साइकोलॉजी लेना है, UPSC लेना है, NCERT लेना है, क्योंकि NCERT की भी लाइव क्लास चल रही है, वो जल्दी करें। तो ये है भैया अनवर उल हक, कहाँ से आई है? अरे पहले आप डरिए नहीं, ठीक है। शहबाज शरीफ की जो सरकार है वो गई नहीं है। शहबाज शरीफ ने खुद असेंबली को 5 अगस्त को डिसॉल्व कर दिया है। सो असेंबली जो है वो डिसॉल्व हो गई है इस समय। क्यों डिसॉल्व हुई? क्योंकि इलेक्शन होने हैं, तो 3-4 दिन बचे थे, 5 साल पूरा कर लेते ये। मतलब अभी जब पिछली बार जब इलेक्शन हुए थे तो वही अगस्त 2018 में सरकार बनी थी, तो अभी अगस्त आई ही है, तो 3-4 दिन पहले, मतलब 3-4 दिन बचे थे, उससे पहले ही इन्होंने जो है वो असेंबली को डिसॉल्व कर दिया और अब 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शंस होंगे, 90 दिन के अंदर अंदर। तो अब कोई पार्टी तो है नहीं, अब कोई पार्टी नहीं, इसका मतलब कोई प्रधानमंत्री नहीं है, तो इसीलिए अनवर उल हक को केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बनाया गया है। कौन है अनवर उल हक? क्वेटा से आते हैं, बलोच आवामी पार्टी। अब आप बोलेंगे सर बलोचिस्तान से, क्या बात है। वैसे आपको बता दूं आज ही खबर आई है कि एक बस जा रही थी, उसमें 23 चाइनीज इंजीनियर्स थे, बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने अटैक किया, 3 आतंकी मारे गए हैं और इसमें चाइनीज भी घायल है। तो चाइना भी बहुत ज्यादा खुश नहीं है, बट बलोचिस्तान से आते हैं, बलोच आवामी पार्टी से है ये, 52 साल के हैं, तो यंग ही है। अगर पॉलिटिक्स की बात करें, पॉलिटिक्स में तो 50 40 52 यंग ही होता है, तो अब यंग हैं और काफी पढ़े लिखे हैं। मुझे लगता है कि सबको छोड़ के इन्हीं को अगर प्रधानमंत्री बना दे तो शायद कुछ अच्छा हो जाए। 2005 में ये वापस Pakistan है, इससे पहले इन्होंने अपनी हायर स्टडीज के लिए लंदन गई है, लंदन से पढ़े लिखे हैं, क्या मैंने बताया ना, काफी पढ़े लिखे इंसान है और सेनेट में है, पिछले 6 साल से सेनेट में है ये, पाकिस्तानी सेनेट अपर हाउस। और उसके बाद बता रहे कि अब मैं अपनी बलोचिस जो बचो बलोच अवामी पार्टी उससे इस्तीफा देके केयर टेकर प्रधानमंत्री जो है वो बन जाऊंगा, और ये बन गए हैं। तो बढ़िया है। कब तक रहेंगे? जब तक इलेक्शन नहीं होते। जैसे ही इलेक्शन होंगे, क्योंकि भाई अब देश बिना प्रधानमंत्री के तो चलाएंगे नहीं, तो जैसे इलेक्शन होंगे नई पार्टी आएगी। अब इलेक्शन के बारे में भी बता सकते हैं, इमरान खान का, इमरान खाना कह रहा हूँ, तोशाखाना केस में इमरान खान का तो खेल खत्म हो गया है, 3 साल की जेल हो गई है इनको और 5 साल तक इलेक्शन नहीं लड़ पाएंगे, तो ये तो गए। इनकी तहरीक इंसाफ पार्टी, देखिए अभी तक क्या होता है ना कि Pakistan में तीन ही, अगर पॉलिटिकल डेमोक्रेसी की बात करें तो एक तो नवाज शरीफ की पार्टी शरीफ है, ये बहुत बड़ा परिवार है, है ना।
जिसकी मुस्लिम लीग नवाज जो अभी प्रेजेंट रूल कर रही है, और एक Pakistan पीपल्स पार्टी है, भुट्टो भुट्टो फैमिली। तो यही दो फैमिली जो हैं वो चलती चली आ रही हैं। अब पॉलिटिकल इतिहास पता है, कोई घंटा किसी को फर्क नहीं पड़ता कि Pakistan की जनता किसको वोट कर रही है। वैसे भी इलेक्शन फ्री एंड फेयर बोले गए हैं, बट फ्री एंड फेयर कभी होते नहीं है यहाँ पे Pakistan में इलेक्शन। नवाज शरीफ को जेल में डाल दिया गया। जो भी Pakistan का लीडर रहा है, पहली बात तो आज तक कोई पांच साल पूरे कर ही नहीं पाया। तो जो भी Pakistan का लीडर रहा या तो उसको जेल में डाल दिया या फिर उसको जान से ही मार दिया। तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन फिर कहां से हो गए? तो मिलिट्री, भाई देखो इमरान खान कोई बहुत दूध के धुले थोड़ी ना थे, मिलिट्री से पंगा लेना बहुत भारी पड़ गया। इमरान खान ने कौन सा बहुत बड़ा तीर मार लिया Pakistan को, तो कोई बहुत ऊपर तो ले नहीं गए वो, और पीछे ही ले गए वो। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, कितने पॉलिटिकल लोगों का उन्होंने दमन किया, जो भी उनके, अब वो तो ऐसा हुआ कि भाई मिलिट्री से भिड़ गए, और मिलिट्री और आईएसआई से भिड़ना डेंजरस है ये भैया, ठीक है, ये हम सबको पता होना चाहिए। तो बेसिकली अभी Pakistan में इलेक्शंस तो होने वाले हैं, बट कौन वोट करेगा, किसको वोट करेगा, हार्डली मैटर करता है। मैंने क्या बताया कि यहां पे जो टैक्स है, एक तो टैक्स की बड़ी दिक्कत है Pakistan में। जो टैक्स है ना, टैक्स मिडिल क्लास देता है, वहां पे जो अमीर है वो देते नहीं है। मैंने आपको अभी एक लेक्चर बताया था कि Pakistan की सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि जितने भी ठेकेदार है वो Pakistan की पार्लियामेंट में बैठे हैं, ठीक है, तो ये असेंबली के पार्ट हैं, मेंबर हैं असेंबली के। अब जब भी अगर लैंड पे, टोबैको पे, इन पे टैक्स या जो भी पॉलिटिक्स के पास है, जो मेंबर्स के पास है, इन पे टैक्स बढ़ाने की बारी आती है, टैक्स लगाने की बारी आती है, तो जितने भी पॉलिटिशियंस इसको नलीफाई कर देते हैं। तो बचा कौन? बचा यहां पे आम इंसान, जो कि बहुत ज्यादा 200 प्रतिशत तक टैक्स बढ़ गया। फिर अभी डिजिटल सेंसस करवाया गया Pakistan में, तो उसकी बड़ी चर्चा हुई। डिजिटल सेंसस में बहुत ही एकदम चीफ मिनिस्टर और प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ की चलो अरे सेंसस करो, सेंसस करो, कोविड के चक्कर में नहीं हो पाता, भारत में तो पता नहीं कब सेंसस होगा भाई, लेकिन सेंसस सेंसस सेंसस। अब डिजिटल सेंसस का क्या मतलब है यार? 21 करोड़ पॉपुलेशन थी Pakistan की, अभी 24 करोड़ हो गई है। तो अब जब 24 करोड़ पॉपुलेशन हो गई है तो यहां पे ये पार्टीज कह रही डीलिमिटेशन कराओ। डीलिमिटेशन मतलब देखो बहुत जगह पॉपुलेशन बढ़ी है तो सीटें भी बढ़ाओ फिर, है ना, तो अब वो नहीं हो रहा है। तो इन सब मतलब समझिए कि इमरान खान तो चले गए, अब चाहे मुस्लिम लीग आए चाहे Pakistan पीपल्स पार्टी आए, कोई फर्क नहीं पड़ता। जब तक इंटरनल रिफॉर्म नहीं आएगा तब तक कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है। फिलहाल अनवर उल हक जो हैं वो Pakistan के केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो हो गए हैं। बाकी हमारी सेल चल रही है, आप जरूर अवेल करें हमारे Courses को, फ्रीडम कूपन कोड यूज करें। Thank you so much.